Hey guys, it's me Krishna, welcome back to my another video. तो कैसे हैं भाई आप लोग? I hope कि आप सब ठीक ही होंगे। तो भाई अभी के बज रहे हैं लगभग सुबह के सात और मैं आपको एक इम्पोर्टेंट notification लेके आया हूं आपके लिए। तो भाई बने रहिए वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो भाई अभी एक जो दो सौ इक्यानवे पोस्ट पे भर्ती होना है वन रक्षक का, वो तो है ही। उसके अलावा अभी कुछ पोस्ट और आए हैं वन रक्षक के भर्ती के लिए जो स्पोर्ट्स प्लेयर हैं, ठीक है। तो उनके लिए मैं पूरा डिटेल बताता हूँ, बने रहिए वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक, आपको पूरा समझाता हूँ और समझ में आ जाएगा। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो भाई चैनल को subscribe कीजिए और बेल icon को भी दबाइए ताकि मेरा जितना वीडियो अपलोड करूँ वो आपके पास notification जाए, और वीडियो को लाइक भी करें भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो में बने रहिए। तो इसमें है, सबसे पहले आपको एक notification दिखाता हूं जो स्क्रीन पे शो कर दे रहा हूं, आप देख सकते हैं। इसमें है प्रति जन संचालक जनसंपर्क संचालनालय विज्ञापन शाखा जनसंपर्क भवन नवा रायपुर अटल नगर छत्तीसगढ़। विषय क्या है भाई? खेल कोटा अंतर्गत वन रक्षक पद पर सीधी भर्ती का विज्ञापन प्रकाशन। तो कहने का मतलब ये है, जो डीएफओ सर हैं, रायपुर के डीएफओ सर हैं, उनको नोडल अधिकारी बना, बनाया गया है। उन्हीं के अध्यक्षता में मतलब ये भर्ती प्रक्रिया की जाएगी। उन्होंने एक लेटर लिखा है विज्ञापन शाखा को और उन्होंने यह बोला है, इसमें पूरा लेटर में यह बोला है कि भाई 18 तारीख से पहले, मतलब 18 अगस्त से पहले इस विज्ञापन को आप समाचार पत्र में, मतलब छत्तीसगढ़ का जो प्रमुख समाचार है, दो समाचार पत्रों में आप प्रकाशन कीजिए इसको, ठीक है, प्रसारित कीजिए। तो उनके लिए बोला गया है। तो अभी समाचार पत्र में आ भी गया होगा, मैं ध्यान नहीं दिया हूँ। 18 तारीख से पहले, 18 अगस्त से पहले बोला गया था, तो 18 अगस्त से पहले का न्यूज़पेपर आप एक बार उठा के देख लेना, शायद उसमें आ भी गया होगा। नहीं भी आया होगा तो आपको ये स्क्रीन पे जो शो कर दिया हूँ ये आपका फुल सबूत है, ठीक है। तो इसमें आगे इसमें मांगा क्या क्या है तो आगे देखते हैं। इसमें इसमें है छत्तीसगढ़ राज्य वन विभाग के अंतर्गत विभिन्न कार्यालय विभिन्न कार्यालयों एवं वनमंडलों के खिलाड़ी कोटे के अंतर्गत वन रक्षक पद पर सीधी भर्ती के लिए नियुक्ति राष्ट्रीय स्तर के खेलों में प्रावीण्यता प्राप्त उम्मीदवारों से किया जाना है। तो भाई जो इसमें नेशनल प्लेयर हैं उनके लिए है। तो भाई जो नेशनल प्लेयर हैं उनके लिए यह पोस्ट है और यह पोस्ट जो जमा होने की तिथि, लास्ट तिथि है आपका पंद्रह सितंबर, पंद्रह सितंबर तक आपका यह फॉर्म जमा होगा शाम को पाँच बजे तक। फॉर्म प्रक्रिया है, इसमें ऑनलाइन नहीं है, स्पीड पोस्ट करना पड़ेगा और स्पीड पोस्ट के माध्यम से, पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपको भेजना पड़ेगा रायपुर के नाम से, ठीक है। तो इसमें आगे क्या क्या है आपको बता रहा हूँ। इसमें तीन पोस्ट है वन रक्षक का, जिसमें दो जेंट्स का है, मतलब दो लड़के लोग का है और एक महिलाओं के लिए है, ठीक है। तो तीन पोस्ट है और इसमें ये भी लिखा गया है कि ज़रूरी नहीं है तीन पोस्ट है तो तीन ही पोस्ट है, इसको आवश्यकता अनुसार बढ़ा भी दिया जा सकता है। किस प्रकार का आपका प्रदर्शन है उसके हिसाब से आपको पोस्ट बढ़ा भी दिया जाएगा, ठीक है।
तो इस पर आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या क्या है। इसका सैलरी जो है, सैलरी स्केल है साढ़े उन्नीस हज़ार से लेकर बासठ हज़ार तक का इसका पे स्केल है और लेवल फोर का वेतन है, ठीक है। शैक्षणिक अर्हता जो है आपका, मतलब क्वालिफिकेशन आपका इसमें चाहिए, आपका ट्वेल्थ पास चाहिए भाई, ठीक है। ट्वेल्थ पास आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। और शारीरिक अर्हता क्या क्या इसमें बोला है, इसमें 25 किलोमीटर पैदल चाल है जो लड़कों के लिए है और लड़कियों के लिए 14 किलोमीटर। जो एस सी एस टी लड़के लोग हैं उनका ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर और लड़कियों का 145 सेंटीमीटर। ओबीसी जनरल में जो लड़के लोग हैं उनका एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर और लड़कियों का 150 सेंटीमीटर है भाई। और इसमें समस्त मतलब लड़का लड़की S C S T OBC general का सभी के लिए है। सीना 79 सेंटीमीटर है, 5 सेंटीमीटर फुला के, ठीक है। और इसमें आ, कुछ notification टिप में लिखा है, छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में सीने के फुलाने संबंधित शर्तों का जो नियम है वो शिथिल रहेगा। मतलब जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है उनके लिए सीना का उसमें नाप जोख नहीं होगा, उनके लिए सीना ऐसा कुछ नहीं है कि 79 सेंटीमीटर 85 सेंटीमीटर इस टाइप से कुछ नहीं है, ठीक है। जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, जो जिला आता है उसके अंतर्गत, ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। नियम और शर्तें क्या क्या है भाई इसमें, फिर 18 वर्ष से कम ना हो और 40 वर्ष से अधिक ना हो, ठीक है। मतलब 18 से लेकर 40 तक का आपका एज होना चाहिए भाई, ठीक है। चयन प्रक्रिया, चयन परीक्षा क्या होगी, आवेदन पत्रों की जांच पश्चात शासन द्वारा निर्धारित संलग्न अनुसार चयन प्रक्रिया से गुजरना होगा और अभ्यर्थियों को आवश्यकता अनुसार प्रतियोगी परीक्षा अच्छा होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा भाई, ठीक है। आपका रिटन एग्जाम होगा और क्या बोलते हैं फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है। बस दो है इसमें, जिनके लिए निर्धारित तिथि की सूचना पृथक से प्रेषित की जाएगी, जो विभागीय website W W W dot C G forest dot com इस पर आपको अपलोड की जाएगी। इस हेतु यात्रा भत्ता की पात्रता नहीं होगी। तो भाई जो इसमें यात्रा भत्ता होता है, जो भी आप खर्चा करके जाएंगे इधर से, उसका गवर्नमेंट आपको पैसा नहीं देगा, आपका पैसा आने जाने का आपका पैसा रहेगा जितना भी खर्चा होगा वो। और जो एक वेबसाइट है जो W W W dot C G forest dot com, तो आप ऐसे नहीं भी लिखेंगे सी जी फॉरेस्ट, बस ऐसे लिखेंगे, गूगल खोलिए, क्रोम खोलिए, सी जी फॉरेस्ट बस लिखिए, आपका वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। फर्स्ट शुरू में ही आ जाएगा, शो कर देगा, बस उसको क्लिक कीजिए, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। कुछ भी notification. परीक्षा केंद्र कहाँ है, परीक्षा केंद्र की सूचना पृथक से दी जाएगी, मतलब परीक्षा केंद्र का इसमें अभी वो नहीं किया गया है, परीक्षा केंद्र के लिए आपको बता दिया जाएगा, जो उसी वेबसाइट पे आपको अपलोड कर दी जाएगी। अगर आपको वेबसाइट खोलना नहीं आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं बता दूंगा कैसे खोलना है भाई, ठीक है। तो आगे देखिए, निवासी आपको, आपका जो निवासी इसमें मांगा है, आपका छत्तीसगढ़ का निवासी होना चाहिए, प्रॉपर छत्तीसगढ़ के लिए ये निकला है तो आपका निवासी भी छत्तीसगढ़ का होना चाहिए, ये बाहर के लिए नहीं है भाई, ठीक है। इसमें दिया है जिस तिथि तक जो फॉर्म मांगा है भाई उसी तिथि तक आपको जमा करना है, उसको बताया गया है, मतलब पंद्रह तारीख तक मांगा है तो उसी तारीख तक जमा करना है, उसके बाद आपको नहीं लिया जाएगा, ठीक है। आपका इसमें रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन क्रमांक इसमें पंजीयन आप अगर नहीं कराए होंगे पंजीयन, ठीक है, आपका ज़िला में पंजीयन होता है, आपका पूरा डॉक्यूमेंट का होता है, तो बारहवीं तक का आप पंजीयन करा लीजिए अगर नहीं किए होंगे तो भाई। तो आगे एक इम्पोर्टेंट notification है भाई, अगर आपका शादी हो गया है तो शादी हो गया तो ठीक है, अगर 18 साल से पहले अगर आप शादी कर लिए हैं आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ऐसा मतलब इसमें लिखा गया है। अगर 18 के बाद आप शादी किए होंगे तो ठीक है। तो भाई इस प्रकार notification था, किसी दुकान में जाके आप फॉर्म भर सकते हैं। आपका 15 सितंबर तक फॉर्म भराने का डेट है भाई, ठीक है। तो बस आज का notification यही था। फिर से एक बार बोल रहा हूँ भाई, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह का मैं इन्फॉर्मेशन आपको देता रहता हूँ। इसके अलावा कुछ ब्लॉगिंग का वीडियो डालता हूँ। बाकी चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।